अरुन और तहलका ने बताया मननारा का साइड ना लेने का रीजन वेल सल्मान खान के शो बिग बॉस सीजन 17 के लाइफ फीड में हमें देखने को मिला अरुश्वर्या और नील आपस में रुमैंस कर रहे होते हैं यहाँ पर एश्वर्या ये शुकायत करती हुई नजर आती है रिंगू से कि खानजादी ने तीन दन से अपनी वाश्रूम साफ करने की जूजी को नहीं किया है वही दूसरी तरफ तहलका और अरुण लड़कों के बात्रूम साफ करते हुए भी बात्रूम एरिया में नजर आते है एश्वर्या से रिंगू कहती हुई नजर आती है मैं इस शो में खानजादी को मॉनिटर करने तो नहीं आई हूँ और मैं इन सारी चीजों में अब नहीं पढ़ना चाती क्योंकि मुझे खानजादी से बात्चीत करने में कोई इंटरेस्ट नहीं है रिंग को यहाँ पर एश्वर्या को याईवाइस देती हुई नजर आई कि सना को जाकर ये वो कंप्लेन करें क्योंकि सना को ही बिग बॉस दे जिब्बदारी दी है ये देखते की कि पूरा घर सही तरीके से क्मीड रहे एश्वर्याद सना के पास जाकर इस बात को लेकर शिकायत भी करती हुई नजर आती है वहीं दूसरी तरफ तहलका और अरुन बिग बॉस की बात्रूम में बिग बॉस की कैमरे के सामने ये बात बताते हुए नजर आते हैं कि आखिरकार उन्होंने मनारा का सपोर्ट क्यों नहीं किया था कल रात में अविशेक और मनारा के जगड़े के बीच में वहीं यहाँ पर अरुन और तहलका कहते हुए नजर आये कि वीगें के वार में जब तहलका ने सभी लड़कियों के खिलाफ आवाज उठाई थी कि अविशेक इस घर में सबसे ज़्यादा लड़कियों से बत्तेमीजी तरगे से बात करता है तब खानजादी के लावा किसी भी कंटेस्टेंट ने तहलका का साइड नहीं लिया था इसी बात से नाराज है आरुर और तहलका माहमन नारा से यहाँ पर दोनों कंटेस्टेंट से भी कहते हुए नजर आये कि वो जब से इस शो में आई है तब से वो सिफ रोती ही रहती है और उसने मुझे अन्ना कहा था लेकिन इसके बावजूद उसने हमारा उस दिन टास्क में साथ नहीं दिया तो अविशेग के साथ हो रहे ही लड़ाई को वो खुद ही जेले अगर अविशेग बत्तमीज नहीं है तो वल यहां पर एशवरिया लगतार खाँजादी को टार्गेट करती होगी नजराद और स वनासे शीकायत कर रही होती है कि खाँजादी से सणा काम करवाए नहीं कब मननारा और अवशेक की होई लड़ाई पर क्या कोछे कहना हामें कॉमेंस में जरूर बताए ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चानल को सब्सक्राइब करें